और तो हाय फ्रेंड्स, मैं हूं दीपंकर, ये है चंद्रा और हम दोनों करते हैं आप सभी को मेरा यूट्यूब चैनल Parrot Dipankar में बहुत बहुत स्वागत। और एक्चुअली यहाँ 3 पेयर अफ्रीकन ग्रे पैरट है, 2 पेयर ब्रीडिंग पेयर है। ऊपर का जो पेयर है ये तो इससे पहले 2 बार ब्रीड कर चुकी है और नीचे यहाँ ये जो पेयर है ये भी पूरा के पूरा एडल्ट हो चुका है, लेकिन इन्होंने अभी तक ब्रीड नहीं किया। लेकिन ऊपर का जो है ये इससे पहले 2 बार ब्रीड कर चुकी है। और इस साइड यहाँ जो 2 अफ्रीकन ग्रे पैरट है ये लोग 7-8 महीने का बेबी है। एक्चुअली 5 महीने के टाइम ये लोग पूरा के पूरा सेल्फ ब्रीडिंग हो गया था, तभी अगर इन लोगों को मैं मेरा ओपन एवियरी में छोड़ देता तो कोई प्रॉब्लम नहीं होता। लेकिन अभी मौसम भी चेंज हो रहा है, इसलिए सोचा कि थोड़ा ज़्यादा एज हो जाए, मतलब धीरे धीरे जैसे इन लोगों का एज बढ़ता जाता है इन लोगों का इम्यूनिटी पावर भी उतना मजबूत होता है। तो इसी के लिए 7.5-8 महीने ऐसे कुछ हो रहा है। अभी इन लोगों को इस ओपन एवियरी में छोड़ेंगे। और ये जो है ये थोड़ा सा रेड फैक्टर का है, मतलब नीचे का ये सारा जो टेल्स के पास जो सारा फेदर्स है वहाँ भी बहुत सारा रेड का छींटा हम लोगों को देखने के लिए मिल रहा है। तो ये दोनों बिल्कुल टेम है। और ये जो है नीचे ये जो पेयर है ये पेयर एडल्ट हो चुका है, लेकिन इसका फीमेल थोड़ा सा बीमार हो गया था और थोड़ा सा वीक हो गया था, इसलिए 1 महीना इस छोटा सा केज में रखा और मेडिसिन वगैरह ट्रीटमेंट कराया। अभी तो पूरा के पूरा फिट हो गया है। अभी इन लोगों को 1-2 महीने के लिए मेरा इस ओपन एवियरी में छोड़ के रखेंगे, ताकि यहाँ सनलाइट भी इन लोगों को डायरेक्टली मिलेगा और इतना बड़ा एवियरी में फ्लाई भी करेगा तो और भी पूरा के पूरा 100% जब फीड हो जाएगा हमको ये फील होगा, तभी इन लोगों को फिर से ले जाके इन लोगों का ब्रीडिंग केज में शिफ्ट करा देंगे। और उसी के साथ सारे सनकॉनियर्स तो बहुत प्यारा होता है जब हम लोग फार्म पे आते हैं और मतलब हाथ में सनफ्लावर सीड्स लिया और सारे के सारे सनकॉनियर्स मतलब ह्यूमन फ्रेंडली, जितना सारा एक्सोटिक बर्ड्स है सबसे ज़्यादा ह्यूमन के साथ अटैचमेंट रहता है सनकॉनियर्स का। मतलब सनफ्लावर सीड्स हाथों में लिया और मतलब एवियरी का जितना सारा सनकॉनियर्स है सब यहाँ इकट्ठा हो जाता है सनफ्लावर सीड्स खाने के लिए। और सारे सनकॉनियर्स का तो पूरा के पूरा कलर आ गया है और थोड़ा बाकी है, मतलब इन लोगों का एज अभी 1.5 से 2 साल हो रहा है, क्योंकि जब पूरा एडल्ट हो जाता है सनकॉनियर तो पहले जब छोटा रहता है तो इन लोगों का बॉडी मतलब ये जो फेदर्स रहता है सर पे थोड़ा सा येलो और रेड का ग्लो रहता है, बाकी का पूरा बॉडी ग्रीन कलर का रहता है। लेकिन धीरे धीरे जैसे इन लोगों का एज बढ़ता जाता है वो ग्रीन कलर धीरे धीरे हट जाता है और येलो हो जाता है और येलो का ऊपर रेड का भी ग्लो आता है। और उसी हिसाब से इन लोगों का प्राइस भी डिपेंड होता है, क्योंकि येलो का ऊपर रेड का ग्लो जितना ज्यादा रहेगा उन लोगों का प्राइस उतना ज्यादा होता है। मतलब रेड फैक्टर कहते हैं, डबल रेड फैक्टर कहते हैं, रेड सन कहते हैं। रेड सन जो होता है ये जो येलो का जगह पूरा का पूरा रेड होता है। और ये तो ब्लू कॉर्नियर है। सारे विजिटर्स को तो हम लोग पूछते रहते हैं कि बताइए आपका एक्सपीरियंस। आज मैं चंद्रा से पूछ रहा हूँ, क्या मन लग जाए बोलो, कैसे लग रही है?
बहुत अच्छा लग रहा है।
और चंद्रा क्या बताएगी, मतलब मेरा एक्सोटिक bird breeding farm पे जितना सारा चिक्स हैच होता है चंद्रा खुद अपना हाथों से सारे बर्ड चिक्स को हैंड फीडिंग करा के बड़ा करती है और मेरा इस ओपन एवियरी में ले आके मैं छोड़ता हूँ और मतलब <laughs> एंटरटेनिंग होता है। रुद्रा होने का कारण 1 साल तो ठीक से वक्त दे नहीं पाया, इसलिए मैं कराया, मामा जी कराया और वरुंदा भी कराया। और अभी तो रुद्रा 1 साल 5 महीना हो रहा है, मतलब थोड़ा सा बड़ा हो गया है। अभी चंद्रा फिर से पहले जैसे करती थी सारे बर्ड चिक्स को हैंड फीडिंग करा के अच्छे तरीके से अच्छे हेल्थ के साथ बड़ा करेगी। <laughs> तो सबसे पहले जो करेंगे, ये जो एडल्ट पेयर है जिसका फीमेल थोड़ा सा बीमार था, अभी ठीक है, और उसके साथ ये जो बेबी है 8 महीने का जो अफ्रीकन ग्रे का 2 बेबी है, इन चारों को मेरा इस ओपन एवियरी में छोड़ेंगे। और यहाँ जो मतलब इससे पहले 2 बार ब्रीड कर चुकी है ये जो एडल्ट पेयर, इनको उस कोने का जो केज है वहाँ ब्रीडिंग बॉक्स लगाएंगे और वो ऊपर का 2 अफ्रीकन ग्रे को मतलब इन दोनों को उस केज में ले जाके छोड़ेंगे। तो अभी सबसे पहले ये दोनों अफ्रीकन ग्रे का 8 महीने का बेबी को यहाँ छोड़ेंगे। अच्छा खोलो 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 खोलो। <laughs> हाँ हाँ चलो बाहर आ जाओ आ जाओ आ जाओ। वाह, फर्स्ट टाइम इतना बड़ा एवियरी में फ्लाई करेगा। आ जाओ। कोई भी अफ्रीकन ग्रे का बेबी जब 5 महीना 6 महीना 7 महीना 8 महीना तक रहता है तभी उसका बॉडी पे, पूरा बॉडी पे हम लोग ऐसे टच कर सकते हैं। लेकिन 1 साल हो जाने के बाद अफ्रीकन ग्रे थोड़ा सा मूडी हो जाता है, तभी ऐसे सर पे तो हाथ लगाने देता है लेकिन बॉडी में हाथ लगाना अलाउ नहीं करता है। और ये तो अभी तक सिर्फ 8 महीना हो रहा है, अभी भी थोड़ा सा अलाउ कर रहा है, बाद में क्या करेगा पता नहीं। और ये जो रेड फैक्टर का है ये तो बहुत अच्छा टेम है, मतलब ये भी टेम है लेकिन इससे थोड़ा बेहतर हमको तो ये लगता है, और दोनों ही बहुत बढ़िया है। और यहाँ एक टिप्स मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहता हूँ कि देखिए कि अफ्रीकन ग्रे आप जब परचेस करेंगे, किसी से लेंगे तो क्या देख के लेना चाहिए। सबसे पहले हम सभी तो जानते हैं कि उसका चेस्ट देखना पड़ता है कि मतलब वो सीने का जो हड्डी होता है वो बाहर आया कि नहीं, या मतलब ठीक ठाक है, चेस्ट का दोनों साइड मांसपेशी है कि नहीं वो देखना है। मतलब सीने का हड्डी ऐसे ऊंचा होकर रहेगा तो तभी हम लोग समझेंगे ठीक से उसको फीड नहीं मिला, मतलब न्यूट्रिशन का डेफिशिएंसी हो सकता है और बीमार भी हो सकता है। और उसी के साथ अफ्रीकन ग्रे का ये पैर का जो पंजा होता है, पैर का जो उंगली होता है, ये देखना पड़ता है, क्योंकि ये देख के छोटा एज में हम लोग गेस कर सकते हैं कि ये बाद में जाके कितना जायंट होगा। मतलब इसका पैरों का पंजा, मतलब ये सारे जो उंगली है ये कितना मोटा है, जितना मोटा होगा हम लोग गेस कर सकते हैं कि वो उतना जायंट साइज का होगा। कुछ अफ्रीकन ग्रे का बेबी को देखिएगा, इसका जो पैर होता है, जो उंगली होता है, बहुत ही दुबला पतला होता है, तभी हम लोग गेस कर सकते हैं कि वो साइज में उतना बड़ा नहीं होगा, या मतलब जो कॉन्गो अफ्रीकन ग्रे कहते हैं ओरिजिनल जायंट साइज का, वो उतना अच्छा साइज नहीं होगा। लेकिन जिन लोगों का पैरों का पंजा मोटा होता है, मतलब जैसे इसका देखिए, हर एक उंगली देखिए बहुत मोटा मोटा है, तो ये देख के हम लोग गेस कर सकते हैं जायंट साइज का अफ्रीकन ग्रे जब बड़ा होगा जायंट साइज का होगा। और वो जो है बाहर निकल गया। इन लोगों का अभी तक डीएनए नहीं कराया, तो ये मेल और फीमेल कुछ भी हो सकता है, लेकिन इसको देख के जो लग रहा है ये फीमेल होने का चांस ज्यादा है। लेकिन अफ्रीकन ग्रे जब तक 1.5-2 साल नहीं हो जाता है तब तक ये कंफर्म कहना मुश्किल है कि वो मेल है या फीमेल है। फर्स्ट टाइम इतना बड़ा ओपन स्पेस में आया और इतना बड़ा जगह में जो फ्लाई करना है, इसलिए थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लिया। देखेंगे कि कैसे फ्लाई करता है। और वो अभी वहीं नीचे बैठा है, चलो बाहर आओ।
क्या हुआ मंका? अच्छा ठीक है ठीक है, मामा जी मामा जी आइए, मंका को बाहर निकालिए। और ये रहा हम लोगों का गंगा। गंगा थोड़ा सा शर्मा रहा है। चलो चंद्रा की कांधों पे बैठ जाओ। <laughs> चलो थोड़ा सा फ्लाई करो और हम लोगों को दिखाओ कि कैसे फ्लाई कर सकते हो तुम लोग। मंका, ओहो ओहो हो आ गया मंका। <laughs> Good boy. मंका का भी अभी तक डीएनए नहीं कराया, लेकिन मैं जो मतलब मेरा जो आइडिया है इसको देख के हमको लगता है कि मेल हो सकता है। शाम होने से थोड़ा पहले मैं जब मंका को मेरा ओपन एवियरी में छोड़ता हूँ, हर दिन छोड़ता हूँ, तो ये पूरा फ्लाई करता है, इस पार से उस पार, मतलब यहाँ से वहाँ जाता है। और सनफ्लावर तो मंका को बहुत पसंद है, लेकिन अभी खेलने का मूड हो रहा है। क्या हुआ? टॉकिंग। मामा जी इन लोगों को छोड़ना है और इन दोनों को भी अभी गेट ओपन कर देते हैं। ये लोग तो पूरा के पूरा एडल्ट हो चुका है, लेकिन अभी तक ब्रीड नहीं किया, पूरा के पूरा फ्लाई कर पाता है, एडल्ट है। और ये जो ब्रीडिंग पेयर है, ये जो फीमेल है, ये तो 4 करके अंडा ले करती है। फीमेल का साइज बहुत जबरदस्त है और मेल और फीमेल को दोनों को देख के ये पता लगाना मुश्किल हो जाता है कि कौन सा फीमेल है और कौन सा मेल है। लेकिन इन लोगों को जिस केज में रखा था वो केज हमको पसंद नहीं आ रहा है। मतलब उत्तर साइड का, नॉर्थ साइड का एक ही विंडो है, उतना अच्छा हवा का गुजर वहाँ नहीं होता है। इसलिए मैंने सोचा कि इन लोगों के लिए एक अच्छा केज, मतलब उस कोने में जो केज मैंने आप लोगों को दिखाया वो बहुत ही अच्छा है, वहीं रखना सही होगा। तो इसके लिए वहाँ से इन लोगों को पकड़ के लेके आया और उस नया केज में इन लोगों को शिफ्ट करेंगे। और मंका सनफ्लावर थोड़ा सा खा लिया, चलो जाओ। हाँ अभी थोड़ा सा फ्लाई करो। अभी देखो मंका इस साइड से उस साइड उड़ के जाएगा और क्या करेगा, सबको भगाएगा। हाँ ये अभी चुपचाप बैठने वाला नहीं है। हाँ और ये भी सेमी टेम है और मंका का अभी खेलने का मूड बन रहा है, मतलब सबको भगाएगा, यहाँ वहाँ उड़ेगा और उसके बाद शाम होने के बाद अपना जो केज है वहाँ जाएगा। अभी हाँ तुम लोगों को फ्लाई करते हुए मैं देखना चाहता हूँ, चलो थोड़ा सा फ्लाई करो। वाह जबरदस्त। नहीं मंका किसी को डराना नहीं, ऐसे करोगे तो मतलब छोड़ना बंद कर देंगे। ठीक है छोड़ दिया उसको। वो रहा मेल और ये रहा फीमेल। चलो और ये अभी से तो थोड़ा थोड़ा टॉकिंग भी शुरू कर दिया है और मंका जाके सबको तंग कर रहा है। हाँ नहीं मंका ये क्या कर रहे हो, ठीक है ठीक है ठीक है। और यहाँ ये तो स्ट्रेच कर रहा है, मतलब फ्लाई करने से पहले जो करता है। इतना दिन तो छोटा सा केज में रहता था, इतना बड़ा स्पेस थोड़ा टाइम लेगा, उसके बाद फ्लाई करेगा। और गंगा आके यहाँ बैठ गई है। क्या गंगा, चलो good girl. Hello Ganga, umbrella cockatoo बहुत खूबसूरत होता है।
उस वायर को आप पूरा का पूरा खोल दीजिए, नहीं तो पैर में अटक जाएगा। पहले इसी के कारण में ही मेरा 2-3 बाट का तो पैर भी टूट गया है। इसके लिए पहले उनको खोल दीजिए, पूरा का पूरा खोल के एकदम बाहर फेंकिए मामा जी। और बरुंदा ऐसे वायर जहाँ देखोगे एकदम उसी टाइम खोल के बाहर फेंकना है, ठीक है, नहीं तो बाद में पछताओगे कि पहले क्यों नहीं खोल दिया। और सारे सनकॉनियर्स का कलर हमको तो बहुत अच्छा लगता है। umbrella कॉकाटू का इनका एक अलग ही स्टाइल होता है, बहुत प्लेफुल होता है। जब खेलने का टाइम आता है तब पूरा सर का जो सारे फेदर्स है पूरा ऐसे करके स्ट्रेच करता है। एक बार स्ट्रेच करके दिखा दो गंगा। और अभी थोड़ा सा सारे फेदर को साफ करना है इनको, या ठीक है इसको भी कर लो, उसके बाद फ्लाई करना है। <laughs> और तो वीडियो को यहाँ ख़त्म करेंगे। वीडियो ख़त्म करने से पहले मामा जी उनको जो छोड़ना है, इन लोगों को तो छोड़ना है उस केज में, और ये लोग तो टेम है, छोड़ने के बाद जब हम लोग नेस्ट बॉक्स लगाएंगे तो उतना ज़्यादा नहीं डरेगा। तो वहाँ जो नेस्ट बॉक्स है एकदम ज़बरदस्त है, बहुत खूबसूरती के साथ बहुत ही मजबूती से ये नेस्ट बॉक्स मैंने बनाया। इस साइड मतलब बॉक्स का जो इंटरफेस रहेगा अंदर की साइड रहेगा, क्योंकि बाहर से जब कोई लोग आएगा तभी वो मतलब नेस्ट बॉक्स का होल में बैठ के इस साइड देखेगा, बाहर देख नहीं पाएगा, तो ज़्यादा प्राइवेसी फील करेगा। इससे पहले भी बहुत सारा वीडियोज में मैं कह चुका हूँ, ऐसे नेस्ट बॉक्स लगाइए केज के अंदर जहां उन लोगों का फील हो कि वहां उन लोगों को प्राइवेसी बहुत ज्यादा मिल रहा है, मतलब नेस्ट बॉक्स में आसानी से कोई पहुंच नहीं सकता, ये फील उन लोगों को होना चाहिए, तभी जाके इजीली वो लोग ब्रीड में आ जाएगा। इन लोगों को छोड़ेंगे और देखेंगे नया केज में इन लोगों का एक्टिविटी। चलो जाओ। हाँ फीमेल तो चली गई और अभी मेल का बारी है। हाँ अभी मेल भी निकल गया। ये केज भी काफ़ी बड़ा है। मामा जी उस साइड में नेस्ट बॉक्स लगाना सही रहेगा ताकि वहाँ ज़्यादा प्राइवेसी मिलेगा, क्योंकि ओपन एवियरी विजिट करने के लिए यहाँ तो बहुत सारा लोग आ सकते हैं, लेकिन ये जो घर है, ये जो केज है, इसका अंदर तो कोई नहीं आता, तो उस कोने में अगर नेस्ट बॉक्स लगाएंगे तो वो सही रहेगा, ठीक है। और इस साइड मतलब विंडो है, नेस्ट बॉक्स का होल ऐसे स्ट्रेट नहीं रहेगा मामा जी, इस साइड रहेगा, नहीं तो हवा के डायरेक्टली नेस्ट बॉक्स का होल में से अंदर चला जाएगा, तो जो अगर चीक हैच होगा तो वहाँ मतलब प्रॉब्लम हो सकता है, तो नेस्ट बॉक्स का होल इस साइड रहेगा, ठीक है। और तो हो गया, आज जो करना था कर लिया। और गंगा यहाँ कुछ सोच रहा है शायद,
सोच में डूबा है, किस सोच में डूबा है मालूम नहीं।
मालूम नहीं, लेकिन कुछ सोच रहा है।
मैं हाँ, शाम होने वाला है, सूरज डूब रहा है, वो दे नेचर को यहाँ पे ही बैठी है।
हाँ <laughs> ऐसे तब से यहाँ पे ही चुप करके बैठी है। गंगा ने दोनों पंख को स्ट्रेच किया। <laughs> थोड़ा सा भूख लगा है मामा जी। नहीं पेट तो एकदम भरा हुआ है, नहीं उतना भरा भी नहीं है। <laughs>
नहीं, वो किसी शायद किसी डूबा हुआ है।
कुछ सोच में डूबा हुआ है। यहाँ इतना सारा बाढ़ से कैसे एडजस्ट करके रहेगा।
नहीं।
<laughs> मंका जो तंग करता है, मंका के साथ तो बिल्कुल नहीं बनती है इसका, मतलब जब आमने सामने होता है तभी लड़ाई चालू हो जाता है, इसलिए बेचारी शायद थोड़ा मतलब उसी सोच में डूबा हुआ है, मूड ऑफ है।
हाँ हाँ, मूड ऑफ है इसका।
और तो आज का वीडियो यहीं खत्म करेंगे। वीडियो को अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपने साथ फ्रेंड्स है उन लोगों में शेयर भी कर दीजिएगा। और आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी। हाँ चंद्रा तो पहले नहीं बोलती थी एकदम <laughs> और धीरे धीरे अभी इजी हो रहा है। हाँ बोलना चालू करो जो भी है।
कर रही हूँ।
<laughs> सब सारे व्यूअर्स पसंद करते हैं हम लोगों को, मतलब अच्छा सोचते हैं हम लोगों के बारे में। अगर कुछ उल्टा सीधा हो भी जाएगा तो मतलब एडजस्ट कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, ट्रस्ट है, भरोसा है।
तुम्हारी तरह इतना अच्छा नहीं कर पाऊंगी फिर भी।
<laughs> अरे जो है कुछ भी है, जो मुंह में आता है बोल दो, सिर्फ कभी झूठ नहीं कहना है और बाकी में जो आता है मन में वही कह दो। शाम होने से पहले जो खाना होता है वही खा रहे हैं और फिर से और 10-15 मिनट बाद सारे खाना पानी वगैरह सब कुछ बाहर कर देंगे। और फिर से कल सुबह 7 साढ़े 7 बजे के अंदर, मतलब शाम होने के बाद पूरा खाना स्टॉप। मतलब यहाँ कोई लाइट भी मैं ऑन करके नहीं रखता हूँ। मैं कोशिश करता हूँ वाइल्ड में जैसे ये लोग रहते हैं, मतलब शाम होने के बाद पूरा के पूरा अंधेरा और सुबह होने के साथ साथ इन लोगों को लाइट मिलना, उसी के साथ ये लोग उठे और जल्दी जल्दी, मतलब वाइल्ड में अगर रहता है तो थोड़ा सा लाइट आने के बाद, मतलब सुबह की फर्स्ट टाइम जब पहले सुबह होता है, हाँ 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 हाँ, तो मतलब तभी ये लोग निकल पड़ते हैं अपना अपना खाने का खोज में।
हाँ, सनराइज के पहले जो लाइट होता है, सनराइज के पहले लाइट। हाँ,
तो उसी हिसाब से मैं रखता हूँ, कोशिश करता हूँ ऐसे ही। मतलब यहाँ तो पेड़ पौधा नहीं है, पहले तो यहाँ बहुत सारा पेड़ पौधा था, ये भी था, ये भी था, वहाँ भी एक था, हाँ सब काट के ख़त्म कर दिया।
सब काट के खत्म कर दिया।
तो ऐसे तो मतलब नेचर जैसे बना नहीं पाया, कोशिश किया बहुत, फिर भी कोशिश कर रहा हूँ कि मतलब वाइल्ड में जैसे रहते हैं वो लोग, शाम होने के बाद पूरा के पूरा अंधेरा और सुबह होने के बाद लाइट मिले। और रात में बिल्कुल भी खाना पानी कुछ मत रखिए। अगर आप जहाँ बर्ड्स को रख रहे हैं अगर लाइट ऑन करके रखेंगे तो मतलब मुश्किल होता है, वो लोग पूरा रात जगा हुआ रहेगा और खाना देंगे, पानी पियेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन लाइट ऑफ कर देना सही रहता है। तो मतलब ऐसे ही कीजिए, सही होता है, अच्छा होता है, मैं करता हूँ। और केज का बर्ड्स तो कभी कभी बीमार होता है,
इस ओपन एवियरी का बाद कभी बीमार नहीं होता है।
हाँ हाँ, ओपन एवियरी के बाद बहुत ही कम बीमार होता है। और तो आज का वीडियो यही खत्म करेंगे। वीडियो को
फिर मिलेंगे कोई नया वीडियो नया टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।
हाँ और नहीं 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 अभी बाय बाय नहीं, और लाइक लाइक वीडियो को लाइक, एक लाइक बनता है, लाइक कीजिएगा और सारे सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना है।
हाँ, लाइक, एक लाइक तो बनता है। और सारे दोस्तों में शेयर, फ्रेंड्स के साथ। हाँ, सब्सक्राइब करना है
चैनल में नए हैं तो वो जो लाल वाला सब्सक्राइब लिखा हुआ रहता है वहाँ प्रेस करना है।
और प्रेसना है, बस जो बेल आइकन
और प्रेस करने के बाद क्या आएगा, घंटी घंटी आएगा, वहाँ भी दबाना है।
दबाना है।
और सिर्फ दबाने से काम नहीं चलेगा, और एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा वहाँ ऑल ऑल।
हाँ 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 हाँ, जरूर जरूर वो।
<laughs> हाँ वाह ग्रेट।
हाँ दिखा दो दिखा दो। हाँ पेट तो भरा है, अच्छे से खाए हो, ठीक है। अभी पंख <laughs> ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। Good girl, good girl. हाँ फेदर साफ कर लो। अभी तक तो हैंड फीडिंग में है, इसलिए फेदर्स में थोड़ा थोड़ा हैंड फीडिंग फार्मूला गिरता है, तो उसको ही साफ करने में लगा हुआ है। और जब दिखाओ, और मंका कहाँ है?
और मांका का तो नींद आ रहा है, मांका नींद आ रहा है। <laughs> हाँ
हाँ थोड़ा सा फ्लाई किया, सारे बर्ड्स को ऐसे इस पार से उस पार भगाया। हाँ अभी नींद आ रहा है। और umbrella cockatoo के बारे में क्या कहूँ, बहुत ही फ्रेंडली होता है। जैसे करेंगे ऐसे करके रख देंगे और फेदर साफ करेंगे तो ऐसे ही रहेगा।
हाँ, बहुत खुशी मिल गई है इसको।
<laughs> हाँ चलो शाम हो रहा है, घर जाना है।
गंगा बोलो।
<laughs> और तो आज का वीडियो यही खत्म होता है, फिर मिलेंगे किसी नया वीडियो नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स। चलो।